दोस्तों SAMSUNG MOBILE में आज मैं आपको डिस्प्ले सेटिंग्स बताऊंगा जिनको ऑन या ऑफ करने के बाद आपके सैमसंग डिवाइस की जो बैटरी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, Battery backup, ठीक है। मतलब कि एक दो दिन तक आपकी बैटरी, दो दिन तक आपकी बैटरी चलेगी अगर आप एक बार उसे फुल करेंगे। तो ये बहुत अमेजिंग सेटिंग है, बहुत ज़रूरी सेटिंग है जो कि आपने डिस्प्ले की सैमसंग डिवाइस में करनी है। उसको करने के बाद आप लिख के ले लो, आपकी Battery backup पहले से सेवेंटी परसेंट बढ़ जाएगी। तो कैसे करना है कैसे नहीं, पूरा मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ आज। आज का वीडियो आपने स्किप नहीं करना, ध्यान से देखना है, क्योंकि अगर आप सेट, इस सेटिंग को स्किप करेंगे तो आपको जो बैटरी प्रॉब्लम आता है ना आपके डिवाइस में, वो सॉल्व नहीं होगा। तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर देखना पूरा, और नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मेरे चैनल में इस तरह की वीडियोज़ मिलती रहती हैं। बाकी वीडियो को ज़्यादा लाइक कीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिले। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। चलते हैं हम मोबाइल की सेटिंग पे। चलिए सेटिंग में चलते हैं। सेटिंग में जाने के बाद आपने जाना है डिस्प्ले वाली सेटिंग में। जैसे कि आप यहाँ पे देखते हैं, डिस्प्ले वाली सेटिंग हम ओपन यहाँ पे करते हैं। यहाँ पे करने के बाद सबसे पहले तो आपको यहीं पे ही आपको फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है, वो हमारा लाइट मोड, डार्क मोड। आपने यहाँ पे डार्क मोड सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे डार्क मोड सेलेक्ट कर लेना है। इससे क्या होता है कि अगर आप लाइट मोड रखेंगे तो आपकी बैटरी जल्दी जो है ड्रेन होगी, लेकिन ब्लैक मोड में, डार्क मोड में आपकी बैटरी जल्दी ड्रेन नहीं होगी, क्योंकि आपके पिक्सल सारे ब्लैक हो जाएंगे और जो पिक्सल काम करेंगे मतलब वही आपके ऑन होंगे, अदरवाइज जो ब्लैक होंगे मतलब कि आपके डिस्प्ले बंद रहेगा। इससे आपकी Battery backup इंक्रीज़ होगा। उसके बाद आता है नीचे अडेप्टिव ब्राइटनेस, ठीक है। ऑटोमेटिक ब्राइटनेस आपका ये बंद रहता है, या फिर आपका ब्राइटनेस ज़्यादा रहता है या कम रहता है, तो आप अपने हिसाब से अगर, अम, ऑटो अडेप्टिव ब्राइटनेस यहाँ पे बंद कर देंगे ना, तो आप अपनी ब्राइटनेस अपने हिसाब से एडजस्ट कर पाएंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अडेप्टिव ही रखना है आपने, मतलब ऑटोमेटिकली आपकी ब्राइटनेस उस तरह रहेगी जैसे बाहर आउटडोर जाएंगे तो आपकी बैटरी और ज़्यादा, मतलब आपकी स्क्रीन जो है और ज़्यादा ग्लो हो जाएगी, हो जाएगी। अगर आप, अ, इंडोर रहेंगे तो आपकी बैट जो ब्राइटनेस है वो कम हो जाएगी। ऑटोमेटिकली यहाँ पे रखना है आपने। उसके बाद आता है मोशन एंड स्मूथनेस, ठीक है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो मोशन एंड स्मूथनेस क्या है, मतलब आपके डिवाइस की स्क्रीन को और ज़्यादा स्मूथ करता है, आपके रिफ्रेश रेट को और ज़्यादा हाई रखता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी दो दिन बैटरी चले तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना होगा, आपकी जो स्मूथनेस है उसको कम करना होगा, आपके स्टैंडर्ड में रखना होगा। मतलब कि रिफ्रेश रेट जो सिक्सटी हर्ट्ज़ तक आपने यहाँ पे रख देना है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ है या फिर नाइन्टी हर्ट्ज़ है, जितना भी होगा आपके डिवाइस में आपने स्टैंडर्ड में यहाँ पे इसे रख देना है, ठीक है। इसे आपने यहाँ पे अप्लाई कर देना है। उसके बाद नीचे आएंगे, स्क्रीन मोड का ऑप्शन देखने को मिलता है। स्क्रीन मोड आपने यहाँ पे विविड रहेगा, आपने इसे नेचुरल कर देना है। नेचुरल मतलब कलर आपके थोड़े से जो है ब्राइट हो जाएंगे, तो आपने इसे नेचुरल मोड में ही रखना है, ठीक है, ताकि आपकी बैटरी जल्दी जो है ड्रेन ना हो, समझ गए। फिर उसके बाद आई कंफर्ट शील्ड आपने यहाँ पे इसे ऑन रखना है, क्योंकि आई कंफर्ट शील्ड मतलब कि आपकी आंखों को कंफर्ट मिलेगा जब आप रात के टाइम फ़ोन यूज़ करते हैं, ठीक है। इसको आप, अ, ऑटोमेटिक भी रख सकते हैं या फिर कस्टम भी रख सकते हैं। तो कस्टम में क्या होता है, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। कस्टम में अगर आप क्या करेंगे तो यहाँ पे पहले अपने परमिशंस यहाँ पे अलाउ कर देनी है आपने, ठीक है।
फिर बैक आना है, उसके बाद कस्टम में क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे सेट शेड्यूल, शेड्यूल आप सेट सकते हैं सनसेट टू सनराइज़, मतलब जब सनसेट होगा या टू सनराइज़ होगा, ठीक है, उसके बाद ऑटोमेटिकली आपका शाम के टाइम ऑटोमेटिकली जो आपका आई कंफर्ट शील्ड ऑन हो जाएगा और सुबह के टाइम आई कंफर्ट शील्ड बंद हो जाएगा। इससे आपकी Battery Backup जो है इंक्रीज़ होगा रात को जब आप फ़ोन यूज़ करेंगे, क्योंकि ज़्यादातर हम फ़ोन रात को ही यूज़ करते हैं, आप पता ही है दिन को टाइम इतना होता नहीं है, तो आप ज़्यादा रात को ही यूज़ करते हैं, तो आपने इसको जो है आई कंफर्ट शील्ड यहाँ पे ऑन रखना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे स्क्रीन रेजोल्यूशन का ऑप्शन देखने को मिलता है। स्क्रीन रेजोल्यूशन आपका क्यू एच डी में रहता है, इसने आपने एच डी प्लस में कर देना है, क्योंकि क्यू एच डी में रखेंगे तो आपकी बैटरी जल्दी ड्रेन होगी। एक चीज़ आप ज़रूर ध्यान में रखना, आपकी बैटरी जल्दी जो है ड्रेन होगी, तो आपने इसे एच डी में यहाँ पे कर देना है, ज़रूरी ज़रूरी चीज़ है, ठीक है। उसके बाद आपको और भी यहाँ पे बहुत सारी सेटिंग्स मिलेगी। स्क्रीन टाइम आउट जो है आपने हमें इसे करना फिफ्टीन सेकंड तक यहाँ पे कर देना है। आप थर्टी सेकंड तक रहता है ना, आपने फिफ्टीन सेकंड तक आपने स्क्रीन टाइम आउट, मतलब कि आपके फिफ्टीन सेकंड बाद ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन की जो स्क्रीन है वो बंद हो जाएगी। अगर थर्टी सेकंड बाद बंद होगी तो आपकी बैटरी जल्दी कंज्यूम होगी, मतलब बहुत जल्दी कंज्यूम हो जाएगी, ठीक है। तो आपने इसे फिफ्टीन परसेंट ही रखना है, मतलब फिफ्टीन सेकेंड ही यहाँ पे सिलेक्ट करके यहाँ पे रखना है। एज पैनल अगर आप यूज़ करते हैं, ठीक है, अगर नहीं यूज़ करते तो यहाँ से आप इसे बंद कर सकते हैं। एज पैनल अगर यूज़ करते हैं तब रहने देना, क्योंकि एज पैनल भी आपकी बैटरी को जो है यूज़ करता है, ठीक है। आपकी बैटरी यूज़ करता है, जल्दी आपकी बैटरी ड्रेन हो जाती है। एक्सीडेंटल टच आपने यहाँ पे ऑन रखना है। टच सेंसिटिविटी, अगर आपके डिवाइस में टच सेंसिटिविटी ठीक है तो आप इसे बंद कर दें, क्योंकि ज़रूरी नहीं है टच सेंसिटिविटी आपने ऑन रखनी है। इसको ऑन रखेंगे तो सेंसिटिविटी ज़्यादा रहेगी तो आपकी बैटरी जल्दी ड्रेन होना स्टार्ट हो जाएगी। शो चार्जिंग इन्फॉर्मेशन आप इसे बंद कर देंगे, क्योंकि आप चार्जिंग भी लगाते हैं तो चार्जिंग इन्फॉर्मेशन आता है तो आपकी बैटरी जल्दी चार्ज नहीं होती है, आपको प्रॉब्लम आ जाती है। बस ये कुछ सेटिंग्स थी। उसके बाद लास्ट ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आपने इसे बंद ही रखना है, ठीक है, इसको ऑन नहीं करना है। अगर, अगर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आपका ऑन रहेगा तो आपकी बैटरी स्टैंड बाय मोड में भी जल्दी ख़त्म होती रहेगी, समझ गए। बाकी ये कुछ आपकी सेटिंग्स डिस्प्ले की जो कि आपने करनी थी। उसके बाद आपकी Battery Backup पहले से ज़्यादा हो जाएगा। ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपके, आपको रिजल्ट मिल जाएंगे। बाकी आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिए। So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।